नमस्कार बच्चो यूट्यूब चैलल शिक्षाले में आप सभी का स्वागत है मेरा नाम है रेनुयादव आज हम पढ़ने वाले हैं कि अलाइलिक और बेंजाइलिक हैलाइट के बेसिक डिफरेंस क्या होता है बच्चे बहुत कन्फ्यूस हो जाते हैं हाला कि ये दोनों ही हैलाइट श्चे फिर थ्री हाइबरेंस क्राइटम से ही हैलोजन को जोड़ते हैं तो बेसिक डिफरेंस क्या होता इनके बीच का आईए समस्ते हैं कि एक ऐसा कारबन एक ऐसा कारबन जो एक ऐसे कारबन से जुड़ा हो जो डबल बॉंड़ीड है वो कार्बन बोलते हैं ठीक है कार्बन का क्या मतलब हुआ एक ऐसा कार्बन जो इंटर्न किसी दूसरे कार्बन से जुड़ा है जो डबल बॉंडड है ठीक है अगर इस तरीके के कार्बन पर कोई भी हैलोजन आकर अटेश होता है तो वो कहला जाएगा एलाइलिक है आप ये भी स मस्ते हैं कि अगर इस बैंजीन निंको मैं देखती हूँ तो यहां हर जगा कार्बन है ठीक है और ये कार्बन दोनों तरफ से हाइड्रोजन से जॉइंड है ये अब आप अच्छी तरह से जानते हैं हमने ये बात बहुत पहले भी डिसकस की है कि इन हाइड्रोजन को हम दि गया है तो कुल मिलाकर ये जो कार्बन है उसका ऐइस तरह से जोइन होने की बज़े से हो गया इस पीड टू यस कार्बन का हाइड्रोजेट भी हो गया आपका सपीड तू लेकिन बाकि जतने भी कार्बन है क्यूंकि वह चारों तरह से बांडिज है वह सारे होगह SP3 hybridized Elylic hyalite कहता है कि मेरा जो hyalogen है वो SP3 hybridized carbon से ही जुड़ेगा लेकिन वो carbon भले ही ये हो या ये हो एक ऐसे carbon से जुड़ा होना चाहिए जो double bonded हो तो double bonded carbon तो या तो ये है या ये है तो hyalogen आकर इस से ही जुड़ेगा या फिर इस से जुड़ सकता है तो of course hyalogen आएगा तो hydrogen को हटाएगा उसकी जगा ही लेगा और ये hydrogen हम ring में नहीं दिखाते हैं तो आप इसको इस तरीके से भी दिखा सकते हैं ये हो गया ठीक है तो ये होता है आपका Elylic hyalide यानि एक Elylic carbon से जुड़ा हो हेलोजन Elylic carbon वो carbon जो एक ऐसे carbon से जुड़ा होता है जो double bonded होता है अगर आप एक एलकीन की बात करते हैं तो यहां आप देख पा रहे हैं कि ये जो carbon है वो तीन तरफ से जुड़ा है तो of course ये SP2 hybridized है ये carbon भी 1, 2 और ये तीन तरफ से जुड़ा है ये भी SP2 hybridized है और क्योंकि यहां पर कोई भी sharing करने के लिए hydrogen नहीं था हमने एक bond बना दिया तो ये double bonded हो गया लेकिन ये जो carbon है ये चारो तरफ से किसी ने किसी से घिरा है जब यहां X नहीं था जो double bonded हो तो ये carbon एक ऐसे carbon से जुड़ा है जो double bonded है यानि इस carbon के किसी भी hydrogen को replace करके hydrogen आकर उससे जुड़ जाता है ये बहुत ही simple है ये हो गया L-I-L-E Benzolic तो बहुत ही simple है Benzene तो आपको पता ही है Aromatic ring हम इसको बोलते है हर तरफ bond है तीन bond है तीनो bonds की वज़ा से हर एक carbon SP2 hybridized हो जाता है लेकिन अगर आप इस में से ये जो आपका carbon है इसकी linking आप किसी और carbon से कर दीजे मान लीजे ये आपका methyl group मैंने जोड़ दिया तो इस carbon का nature क्या हुआ इस carbon का nature हो गया SP3 hybridized अब इस SP3 hybridized carbon carbon को carbon जो तीनों तरफ से hydrogen से जुड़ा है इसकी किसी भी hydrogen को हटा कि कोई भी hydrogen अगर आ जाता है तो वो benzylic hyalide कहलाया जाएगा यानि benzylic hyalide की केवल एक ही condition है वो ये है कि जो भी carbon होगा किसी भी position पे carbon हो सकता है पर वो carbon हमारा benzylic carbon होना चाहिए यानि कि benzene ring से जुड़ा हुआ carbon होना चाहिए अब carbon अकेले तो आएगा नहीं ना एक तरफ से benzene से जुड़ जाएगा तो बाकी तीन तरफ से तो of course hydrogen से ही जुड़ेगा फिर hydrogen की एक जगा ले लेगा halogen और आप इसको इस तरीके से देखते हैं देखिए CH2, CH2, CL किसी भी position पर लगा सकते हैं हेलोजन कोई हर्ज नहीं है क्योंकि सारा का सारा यह जो benzene है हर जगा double bond होता है लेकिन शर्ट इतनी है कि आपको carbon जोड़ना ही पड़ेगा और वो carbon SP3 hybridized होना चाहिए यह वाला carbon देखो यह एक तरफ से hydrogen से जुड़ा था एक तरफ से यहां और यहां भी hydrogen से ही जुड़ा था तो इसके पास आकर उन्होंने halogen को जोड़ दिया clear हो गया इस carbon के साथ halogen को क्यों नहीं जोड़ा क्योंकि benzylic halide की एक ही condition है वो condition यह है कि carbon benzylic carbon होना चाहिए यानि direct benzene से जुड़ा होना चाहिए क्योंकि direct benzene से यह carbon जुड़ा है इसलिए यहां जो hydrogen रहा होगा उसको displace करके chlorine या फिर हम hydrogen इसको कह सकते हैं आके यहां adjust हो गया यह carbon इसके पास तीन hydrogen है यहां आकर कोई भी halogen attached नहीं होगा क्योंकि यह carbon directly benzyne ring से जुड़ा नहीं है आई होप आपको समझ में आ गया होगा तो यह basic difference होता है allylic और benzylic के बीच में दोनों ही conditions में hydrogen एक ऐसे carbon से आके जुड़ेंगे जो sp3 hybridized होगा allylic के case में allylic carbon होना चाहिए यानि ऐसा carbon जो ultimately किसी और carbon से जुड़ा हो जो double bonded हो भले ही वो ring में हो या फिर वो open structure में हो benzylic के case में open structure का कोई case नहीं होता एलकीन एलकाइन का कोई case नहीं होता सीधे बैंजीन होगा condition सिर्फ एक ही होती है कि carbon benzylic होना चाहिए यानि कि बैंजीन ring से directly attached होना चाहिए carbon तो मैं हैलोजन दे दूंगा और आपको पता है कि sp3 hybridized ही होना चाहिए carbon राइट तो यह basic difference था इन दोनों के बीच का I hope आपको यह चोटा से lecture समझ में आया होगा chemistry से अपनी chemistry अच्छी बनाई है शिक्षा ले आई है अपना खयाल रखिए खुश रहिए और आपकी जय होगी आप ऐसा अच्छ रहे नमस्कार